Hello everyone, welcome to our YouTube channel teachersdesk. आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ KVS contractual basis पर निकली वैकेंसी का टीजीटी का interview experience share करने वाला हूं कि क्या हुआ मेरे साथ वहां पे। सबसे पहले प्रोसीजर क्या होता है, आपको किन किन प्रोसेस से होकर गुजरना होता है, इन सभी चीज़ों के बारे में मैं आज आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं। तो अगर आप भी किसी कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस में किसी KVS में interview देने के लिए जा रहे हैं तो उससे पहले आप इस वीडियो को ज़रूर देख लें ताकि आपके लिए सारा प्रोसेस को फॉलो करना काफ़ी आसान हो जाए। तो दोस्तों, जब भी आप किसी केंद्रीय विद्यालय में कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस पर या फिर रेगुलर बेसिस पर interview देने के लिए जाते हैं तो उससे एक दिन पहले ही अपने सारे डॉक्यूमेंट्स का जेरोक्स पेपर रेडी कर लें और उसके साथ साथ आप अपना बायोडेटा फॉर्म भी भर लें। तो मैंने भी ऐसा ही किया था दोस्तों, मैं टीजीटी साइंस के लिए अप्लाई करने के लिए जा रहा था और मेरा जो interview डेट था वो 24/3/2023 था, यानी कि 24 मार्च 2023। तो दोस्तों, मेरा जो interview का टाइम था वो था 11 बजे से, लेकिन मैं 10 बजे ही वहाँ पहुँच चुका था। तो मैंने वहाँ पे जाके देखा कि सैकड़ों लोग वहाँ पे ऑलरेडी आए हुए हैं, कोई अपना बायोडेटा फॉर्म भर रहे हैं, कोई अपना सर्टिफिकेट का वेरिफिकेशन करवा रहे हैं। तो मैं भी अपने सर्टिफिकेट वेरिफिकेशन के लिए लाइन में लग गया और जब हमारी बारी आई दोस्तों, टीचर्स ने हमारा बायोडेटा फॉर्म देखा और उन्होंने हमसे पूछा कि आपका ग्रेजुएशन ईयरली वाइज है? तो मैंने कहा हाँ सर। तो उन्होंने कहा कि आप किसके लिए अप्लाई करना चाहते हैं? तो मैंने कहा सर मैं टीजीटी साइंस के लिए अप्लाई करना चाहता हूँ। तो उन्होंने कहा कि आप टीजीटी साइंस के लिए एलिजिबल नहीं है क्योंकि आपका फिजिक्स ऑनर्स है और आपका जो तीनों साल है वहाँ पे आपका जूलॉजी या फिर बॉटनी तीनों साल नहीं है। तो मैंने कहा सर लेकिन मेरा तो मैथ्स और केमिस्ट्री लगातार दो सालों तक है और तीसरे सालों में सिर्फ मेरा फिजिक्स है, पहले दो सालों में तो फिजिक्स है ही और तीसरे साल में भी फिजिक्स है, तो मैं तो एलिजिबल हूँ। तो, तो उन्होंने कहा नहीं आप एलिजिबल नहीं हैं क्योंकि KVS के अकॉर्डिंग आपका केमिस्ट्री, जूलॉजी या फिर बॉटनी में लगातार तीनों साल तक आपका होना चाहिए और यही तीनों सब्जेक्ट का सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन होना चाहिए, तभी आप टीजीटी साइंस में अप्लाई कर सकते हैं। तो फिर मैंने पूछा कि सर मेरा फिजिक्स और केमिस्ट्री लगातार दो सालों तक है और तीसरे साल में सिर्फ फिजिक्स है, पहले दो सालों में फिजिक्स तो है ही क्योंकि मेरा ऑनर्स फिजिक्स सब्जेक्ट है, लेकिन पहले दो सालों में मेरा केमिस्ट्री और मैथ्स भी है, तो क्या तो क्या मैं टीजीटी मैथ्स के लिए अप्लाई कर सकता हूँ? तो उन्होंने कहा नहीं, आप टीजीटी मैथ्स के लिए भी अप्लाई नहीं कर सकते हैं क्योंकि KVS में अगर आप टीजीटी मैथ्स के टीचर बनना चाहते हैं तो तीनों सालों में आपका मैथ्स सब्जेक्ट होना चाहिए, लेकिन आपका पहले दो सालों तक ही है, लेकिन आपका सिर्फ दो ही साल तक मैथ्स पढ़ा है आपने और तीसरे साल में सिर्फ फिजिक्स पढ़ा है, इसीलिए आप इसके लिए भी एलिजिबल नहीं हैं, यानी कि टीजीटी मैथ्स के लिए भी आप एलिजिबल नहीं हैं। तो इस तरीके से दोस्तों ना मैं टीजीटी साइंस में डाल पाया, ना मैं टीजीटी मैथ्स में डाल पाया और मुझे वापस लौटना पड़ा। तो दोस्तों मुझे ऐसा लगता है कि KVS को सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन में कुछ सुधार करना चाहिए क्योंकि ऐसे में फिजिक्स ऑनर्स वाले ना तो टीजीटी साइंस में डाल पाएंगे ना तो टीजीटी मैथ्स में डाल पाएंगे, जो कि हम लोगों के साथ बिल्कुल गलत होगा। तो आपका क्या मानना है दोस्तों, हमें कमेंट में लिख के जरूर बताना कि क्या KVS को अपने सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन में सुधार करना चाहिए, बदलाव करना चाहिए ताकि हमें भी मौका मिल सके। तो दोस्तों I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ हमारे इस वीडियो को शेयर करते हुए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें क्योंकि मैं आपके लिए ऐसे ही और इन्फॉर्मेटिव एंड यूजफुल वीडियोस लाता रहूँगा। Thank you so much इस वीडियो को देखने के लिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए take care, bye bye, thank you.